हेलो मेरे दोस्तों, समीर और अक्षत ये दोनों बहुत ही अच्छे दोस्त हैं। इन दोनों ने अपनी इंजीनियरिंग साथ में ही कंप्लीट की है। समीर हमेशा ये इंश्योर करता है कि वो हर महीने अपनी इनकम का कुछ हिस्सा इन्वेस्ट करे, लेकिन अक्षत हमेशा आज में जीना पसंद करता है। उसकी सोच है कि भाई कल किसने देखा है, जो है आज है, जिंदगी ना मिलेगी दोबारा। इस मूवी से वो कुछ ज़्यादा ही इंस्पायर हो गया है। अब अच्छा दोस्त होने के नाते समीर ने अक्षत को कई बार पहले भी समझाया है कि उसे अपनी इनकम का कुछ हिस्सा इन्वेस्ट करना चाहिए, और आज फिर से समीर ने वही बात अक्षत से कही, लेकिन इस बार अक्षत थोड़ा इरिटेट हो गया और उसने समीर को गुस्से में कहा, चल तू मुझे कुछ सिंपल रीजंस बता दे कि मुझे इन्वेस्ट क्यों करना चाहिए, क्यों मैं तेरी बात सुनूं मेरे दोस्त। और तब समीर ने अक्षत को बड़े प्यार से कुछ रीजंस बताए, और दोस्तों इन्हें एक एक करके समझे उससे पहले मैं हूं Bhaven, सर्टिफाइड financial प्लानर, और आप देख रहे हैं YouTube channel the art of wealth building, आपका one point destination to seek an unbiased consultation on personal finance. Sameer ने अक्षत से कहा, तो मेरे भाई सबसे पहला रीजन है कि one day you will stop earning. Akshat, तुम शायद ये भूल गए हो कि एक दिन तुम्हारे बैंक अकाउंट में तुम्हारी सैलरी आना स्टॉप हो जाएगी, लेकिन तुम्हारे खर्चे तब भी होने ही वाले हैं। इनफैक्ट महंगाई बढ़ने के कारण तुम्हारे खर्चे बढ़ने ही वाले हैं, और इस स्टेज को हम रिटायरमेंट कहते हैं। लेकिन मेरे भाई तुम्हारी एज 35 है और तुम्हें देखकर तो ऐसा लग रहा है कि तुम्हारी सैलरी तो 55 या 60 के बाद भी अकाउंट में क्रेडिट होने वाली है। अगर तुम 35 इयर्स के हो और तुम्हारा घर का खर्चा आज 50,000 रुपीज़ है हर महीने, और अगर तुम्हें 55 की एज तक रिटायरमेंट लेनी है तो तुम्हें 55 के होने तक करीब 4 करोड़ इकट्ठा करने होंगे, एज महंगाई भी बढ़ रही है। और अगर तुम्हारे पास कोई financial प्लान नहीं है इस गोल को पावर ऑफ कंपाउंडिंग की मदद से अचीव करने का, तो अक्षत मेरे भाई तुम सिर्फ अपने लक पर डिपेंड कर रहे हो और ये तुम्हारे लिए बहुत डेंजरस साबित हो सकता है रिटायरमेंट के वक्त। अब ये फिगर्स सुनकर अक्षत थोड़ा सा नर्वस हो गया। तो अब फ्रेंड्स, सेकेंड रीजन जो समीर ने अक्षत को समझाया कि उसे इन्वेस्ट क्यों करना चाहिए, उसे समझे उससे पहले अगर आप अपना पर्सनल financial प्लान बनवाकर यह समझना चाहते हैं कि कैसे आप अपने पर्सनल financial गोल्स जैसे रिटायरमेंट, बच्चों की हायर एजुकेशन, वेकेशंस, कार खरीदना, घर खरीदना, इन्हें अचीव कर सकते हैं और कितने पैसे चाहिए होंगे आपको इन गोल्स को अचीव करने के लिए फ्यूचर में, तो WhatsApp कीजिए इस नंबर पे अपना पर्सनल financial प्लान बनवा लिए। अक्षत मेरे भाई, your savings will help you during the bad times, Sameer ने कहा।
तुम्हारे पेरेंट्स का मेडिकल इंश्योरेंस नहीं है और शायद उन्हें अब मिलेगा भी नहीं एज उनकी एज काफ़ी ज़्यादा है। क्या तुम प्रिपेयर्ड हो किसी बड़े मेडिकल इमरजेंसी को बिना लोन लिए हैंडल करने के लिए? अनफॉर्चुनेटली अक्षत ने इस सिचुएशन के बारे में कभी सोचा ही नहीं था और अक्षत की ऑर्गेनाइजेशन के मेडिकल प्लान में पेरेंट्स को कवर नहीं किया जाता है। या फिर अगर तुम्हारी जॉब चली गई तो तुम अपनी होम लोन और कार लोन की भरपाई कैसे करोगे? एक और लोन लेकर? समीर ने अक्षत को क्वेश्चन किया। लेकिन अक्षत, यही अगर तुम्हारी सेविंग्स होगी तो तुम इस सिचुएशन को और भी अच्छे से हैंडल कर पाओगे। अक्षत, अब मेरा थर्ड रीजन सुनकर शायद तुम्हें अफसोस होगा कि क्यों मैंने तुम्हें ये रीजंस पहले नहीं बताए, समीर ने कहा। अक्षत ऑलरेडी थोड़ा नर्वस था अब। क्या तुम्हें पता है कि अगर तुम्हें 45 की एज तक, यानी अगले 10 सालों में फाइनेंशियली फ्री होना है, तो तुम्हें कितने पैसे चाहिए होंगे इन्फ्लेशन एडजस्टेड लाइफस्टाइल जीने के लिए? ऑब्वियसली अक्षत का आंसर था नहीं। तब समीर ने अक्षत को समझाया, तेरे घर का खर्चा आज है करीब फिफ्टी थाउजेंड रुपीज और अगर इन्फ्लेशन यानी महंगाई है सिक्स परसेंट तो आज से दस बरस बाद तेरे फोर्टी फाइव के होने तक यही खर्चा बढ़कर हो जाएगा नाइन्टी थाउजेंड रुपीज पर मंथ। और ये खर्चा फोर्टी फाइव के बाद भी हर साल सिक्स परसेंट से बढ़ता रहेगा। और अगर फोर्टी फाइव के एज में तेरे पास करीब करीब टू करोड़ फिफ्टी लाख रुपीज रहे तो फोर्टी फाइव के बाद तुझे इतनी passive income आना शुरू हो जाएगी कि तू अपना घर चला सके बिना जॉब के, और फिर तू अपना ध्यान टीचिंग पर दे सकता है जो कि तेरा पैशन है। अब अक्षत, समीर ने कहा, तूने 25 की एज से यानी तेरा पहला जॉब लगते ही फिजूल का खर्चा ना करके बस फिफ्टीन थाउजेंड रुपीज इन्वेस्ट करना शुरू कर दिया होता और उस investment को एट परसेंटेज से बढ़ाया होता हर साल, तो आज 35 की एज में 12% रिटर्न के अनुसार तेरे पास होते 46 लैक्स और 45 के एज में होते टू करोड़ 55 लाख रुपीस, जिसे फायर भी कहा जाता है, यानी financial independence retire early. अब अक्षत ने यह सब पहली बार सुना था। तब समीर ने अक्षत से कहा कि कैसे पिछले कुछ सालों से वो अपने financial प्लानर से बनाया हुआ प्लान फॉलो कर रहा है और इस बात की पूरी कोशिश कर रहा है कि वो 45 की एज तक फाइनेंशियली फ्री हो जाए और अपना पैशन फॉलो कर सके। और अब अक्षत को भी सही में अफसोस हो रहा था कि क्यों उसे किसी ने यह सब नहीं बताया। तब समीर ने अक्षत से कहा कि fourth reason to save and invest money is to avoid debt trap.
समीर ने अक्षत से पूछा, मेरे भाई, तूने कुछ दिनों पहले एक पर्सनल लोन अप्लाई किया था ना? तब अक्षत ने कहा, हाँ, वो तो मेरे बजाज फाइनेंस का लोन क्लियर करने के लिए किया था। अच्छा, तो बजाज फाइनेंस का लोन क्यों लिया था? समीर ने पूछा। अरे वो तो क्रेडिट कार्ड पर थोड़ा कर्जा हो गया था ना, और इंटरेस्ट रेट ज़्यादा था, उसे पे करना था, अक्षत ने कहा। तब समीर ने उसे समझाया कि अक्षत मेरे भाई, हर इंसान ऐसे छोटे कर्जे से ही शुरू करता है, लेकिन थोड़ा थोड़ा करके वो कर्जा बढ़ता जाता है और फिर एक दिन ईएमआई के कंपैरिजन में सैलरी कम हो जाती है। और इसी जाल से बचने के लिए तुझे कुछ पैसे अपने फ्यूचर के लिए इन्वेस्ट करने चाहिए। अब फिफ्थ रीजन समझाते हुए समीर ने अक्षत को पूछा कि पिछले दस सालों में तूने कितने पैसे कमाए होंगे मेरे भाई? अक्षत के पास इसका कोई आंसर नहीं था, लेकिन तब समीर ने कहा कि इंजीनियरिंग और एमबीए खत्म होने के बाद हम दोनों को सिक्स लाख रुपीस का पैकेज मिला था और आज 2021 में हम करीब करीब 11 लाख रुपीस कमा रहे हैं। इट मीन्स कि हमारी इनकम हर साल सेवन परसेंट से बढ़ी और टोटल अप्रॉक्सीमेट इनकम जो हमने कमाई वो है करीब 83 लाख रुपीस। ये फिगर सुनकर अक्षत थोड़ा शौक हो गया कि आज उसके बैंक अकाउंट में कुछ भी सेविंग्स नहीं है और वो आज भी जहां था वहीं है। तब समीर ने कहा कि fifth reason is to feel the progress in life you must invest. फिर समीर ने अक्षत से पूछा कि तुम्हारे कुछ गोल्स होंगे, जैसे बेटी की शादी और higher education, vacation, car upgrade करना, इनका क्या? So the sixth reason is to fulfil various financial goals in life. अब अगर आप भी अपना पर्सनल फाइनेंशियल प्लान बनवाकर ये समझना चाहते हैं कि कैसे आप अपने पर्सनल फाइनेंशियल गोल्स अचीव कर सकते हैं, तो WhatsApp कीजिए इस नंबर पर अपना पर्सनल फाइनेंशियल प्लान बनवाने के लिए। फिर समीर बोला, seventh reason to invest and save money is to spend guilt free. Akshat, अगर तुम अपनी इनकम का कुछ हिस्सा इन्वेस्ट करोगे तो बाकी बचे पैसों को तुम गिल्ट फ्री होकर स्पेंड कर पाओगे। अब इतने रीजंस सुनने के बाद अक्षत ने तुरंत अपना पर्सनल फाइनेंशियल प्लान बनवाने का फैसला किया और समीर से माफी मांगी कि वो हमेशा उससे चिढ़ता था, लेकिन आज उसे समझ आया कि समीर उसका सच्चा दोस्त है। तब समीर ने अक्षत से कहा कि निवेश करने का एक और रीजन ये भी है कि हमें हमारी नेक्स्ट जनरेशन के लिए कुछ wealth छोड़कर जानी चाहिए, सो दैट उन्हें शुरुआत से शुरू ना करना पड़े। सो फ्रेंड्स, क्या आपने इस वीडियो से कुछ सीखा? तो लाइक करके मुझे मोटिवेट कीजिए और शेयर कीजिए इस वीडियो को और मेरा साथ दीजिए इंडिया को फाइनेंशियली लिटरेट बनाने में। हर संडे और वेडनेसडे वाले वीडियोस अपलोड होते ही नोटिफिकेशन पाना चाहते हैं और फाइनेंशियली स्मार्ट बनना चाहते हैं तो सब्सक्राइब कीजिए चैनल को और बेल आइकन पर क्लिक जरूर कीजिए।
विजिट कीजिए हमारी website the art of wealth building dot com पर। अब तक अगर आपने हमारा telegram channel ज्वाइन नहीं किया तो ज्वाइन कर लीजिए, जहां हम कई सारे क्विज पूछते रहते हैं, जिसकी लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में शेयर की है। एंड फाइनली इस वीडियो को यहां तक देखने के लिए और अपना कीमती समय देने के लिए आपका धन्यवाद। लेकिन कुछ और रीजंस है आपके पास जो अक्षत को मोटिवेट कर सके तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर टाइप कीजिए।